गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, हार्दिक स्वागत है हमारे YouTube channel JK study point में। आज का जो क्वेश्चन है ना भाई, विषय अर्थशास्त्र का क्वेश्चन होगा, बहुत वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट होगा। अगर आप कक्षा दस और बारह में पढ़ रहे हैं और विषय आपके पास अर्थशास्त्र है या कंपटीशन एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो भाई क्वेश्चन बहुत ही वेरी इंपॉर्टेंट होगा। तो वीडियो पूरा देखें और भाई लास्ट तक वीडियो देखें, बहुत ही फायदेमंद वीडियो होने वाला है। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारा चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए, जिससे कि आने वाला हर एक वेरी इंपॉर्टेंट एजुकेशन का वीडियो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचता रहे। तो क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन क्या है, अवमूल्यन क्या है या अवमूल्यन किसे कहते हैं या अवमूल्यन का अर्थ एवं परिभाषा क्या है, उदाहरण सहित समझाऊंगा भाई। अवमूल्यन क्या होता है, मुद्रा का अवमूल्यन क्या होता है। अवमूल्यन से आंतरिक दाम, मतलब जो मुद्रा होती है, मुद्रा के अवमूल्यन से आंतरिक दाम प्रायः गिरते हैं। अवमूल्यन आर्थिक शब्दावली का एक हिस्सा है। जब किसी देश जब किसी देश की मुद्रा जब किसी देश द्वारा मुद्रा की विनिमय दर अन्य देशों की मुद्राओं से कम कर दिया जाता है ताकि निवेश को बढ़ावा मिल सके, तो उसे अवमूल्यन कहते हैं। क्या बताया भाई, क्वेश्चन का जो आंसर है क्या बताया, जब किस दूसरे देश की तुलना में अपने देश की मुद्रा का मूल्य कम कर दिया जाता है उसे क्या कहते हैं, अवमूल्यन, ताकि निवेश को बढ़ावा मिल सके, उसे अवमूल्यन कहते हैं। चलो कुछ और पॉइंट देखते हैं इसके, वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट होंगे। प्रशासनिक निर्णय द्वारा विनिमय दर में की गई कटौती का अवमूल्यन कहते हैं। भारत में उन्नीस सौ सैंतालीस से अभी तक तीन बार मुद्रा या रुपये का अवमूल्यन हुआ है। भारतीय रुपये का अवमूल्यन क्रम से उन्नीस सौ उनचास, उन्नीस सौ छियासठ, उन्नीस सौ इक्यानवे, बानवे में हुआ है। अवमूल्यन होने से आयात में कमी तथा निर्यात में वृद्धि होती है। कुछ पॉइंट ये बताए मैंने इसके, बहुत वेरी मोस्ट इम्पोर्टेंट पॉइंट है मुद्रा के अवमूल्यन के। तो क्वेश्चन का आंसर मैंने आपको बता दिया था, चलो एक बार और रिपीट करता हूँ क्योंकि आपकी समझ में नहीं आया होगा। अवमूल्यन से आंतरिक दाम प्रायः गिरते हैं। अवमूल्यन आर्थिक शब्दावली का एक हिस्सा है। जब किसी देश द्वारा मुद्रा की विनिमय दर विनिमय दर अन्य देशों की मुद्राओं से कम कर दिया जाए ताकि निवेश को बढ़ावा मिल सके तो उसे क्या कहते हैं, अवमूल्यन। भाई अवमूल्यन किसे कहते हैं, जब दूसरे देश की तुलना में अपने देश की जो मुद्रा होती है उसका मूल्य कम कर दिया जाए तो उसे अवमूल्यन कहते हैं। आपकी समझ में क्वेश्चन का आंसर आया होगा। तो इससे क्या होता है भाई, निवेश को बढ़ावा मिलता है।
इसी को हम अवमूल्यन कहते हैं। अब इसका एग्जाम्पल है, उदाहरण है, मैं आपको वो समझाता हूँ बहुत ही आसान शब्दों में। उदाहरण, यदि पच्चीस रुपये में एक डॉलर आता है, भाई डॉलर की कीमत कितनी है? पच्चीस रुपये। तो क्या हुआ भाई, डॉलर की कीमत को बढ़ा दिया गया, तीस रुपये कर दिया जाता है, ठीक है। तो मतलब अपने देश की तुलना में दूसरे देश की जो मुद्रा क्या है उसका मूल्य बढ़ जाता है और अपने देश की जो मुद्रा है उसका मूल्य कम हो जाता है, आंतरिक मूल्य कम हो जाता है। तो इसी को क्या कहते हैं? इससे क्या हुआ भाई, जो रुपये है, हमारे देश की जो मुद्रा है उसकी क्रय शक्ति में कमी हुई, तो इसी को अवमूल्यन कहते हैं। आपकी समझ में क्वेश्चन का आंसर आया होगा। तो हमारा वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करना।